Hello and welcome everyone, कैसे आप सब? आप देख रहे हैं फटाफट क्लासेस और मैं हूं आदिल रशीद आपके साथ। दोस्तों ये आज हमारा थर्ड लेक्चर है jkp constable के लिए, INDIAN GEOGRAPHY का थर्ड लेक्चर है ये। बाकी पॉलिटी के लेक्चर्स प्लेलिस्ट में मैं ऐड कंटिन्यू कर रहा हूं, ठीक है। तो हमने ये डिसाइड किया है कि हफ्ते में हम तीन दिन पॉलिटी पढ़ेंगे, तीन दिन जियोग्राफी पढ़ेंगे, ठीक है, और एक दिन जो है संडे का, उस दिन ऑफ रहेगा, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं जहां से हमने लास्ट पे, जहां पे हमने खत्म किया था, हम उधर से ही हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बोला, ये कोर्स मैंने उस तरीके से डिजाइन किया हुआ है। मैंने यहाँ पे INDIAN GEOGRAPHY जो है इसका पहला चैप्टर का नाम मैंने रखा है इंडिया बेसिक्स। इंडिया बेसिक्स में आपको बहुत सारी फैक्चुअल चीजें हैं, ये मान लो स, अ, मतलब पूरा जो चैप्टर है ना ये फैक्चुअल ही है, लेकिन मैं फिर भी आपको मैप्स जो है वो साथ साथ दिखाऊंगा ताकि अगर आपको कोई कंसेप्चुअल क्वेश्चन आए, मैप बेस्ड क्वेश्चन आए, वो भी आप सॉल्व कर सकोगे। और मैं आपको गारंटी देता हूं, आप कहीं पे भी जाओगे ना पढ़ने के लिए, लास्ट पे आप वापस इसी फटाफट क्लास की चैनल पे आओगे, लास्ट पे आप वापस यहाँ के ही मॉक टेस्ट पे आओगे, वापस आप लास्ट पे यहीं पे हमारे ही कंटेंट पे आओगे, क्योंकि मुझे पता है कि बाकी जो यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं ना इस टाइम पे या पेड बेस में, मैंने वो भी देखा कि कौन कैसा पढ़ा रहा है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वो बाकी आप देख लेना कि जो मैथ और रीजनिंग का पोर्शन और इंग्लिश का पोर्शन आप देख लेना। अगर हो सका तो हम दूसरे सर को यहाँ पे अरेंज करेंगे, अगर नहीं तो हम वो दूसरी चैनल पे करवाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, states UTs which do not, states are UTs which do not share international border और लाई ऑन द कोस्ट। यहां पे आप देख सकते हो, हमें उस यूटी और स्टेट का नाम बताना है जिसका कोई इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, यानी कि जो किसी भी कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता है, जो किसी भी कंट्री के साथ टच नहीं करता है, या जो कोस्ट पे नहीं है, यानी कि, यानी कि वो स्टेट या वो यूनियन टेरिटरी जो कहीं पे समंदर को भी टच नहीं करता है, जो कहीं पे कोस्टल बाउंड्री को भी टच नहीं करता है, तो वो कौन से स्टेट्स हैं और वो कौन सी यूटीज हैं। मैं आपको दिखाऊंगा मैं मैप पे, मैंने पहले ही बोला ना, लेकिन, लेकिन पहले हम ये फैक्ट तो पढ़ेंगे ना। देखिए इसमें हमारे पांच स्टेट्स ऐसे हैं जो किसी भी इंटरनेशनल, अ, जो किसी भी कंट्री के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन शेयर नहीं करते हैं और ना ही किसी कोस्ट के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। और इसी तरीके से हमारे पास दो यूनियन टेरिटरीज भी ऐसी हैं जिनके पास कोई इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन नहीं है, जिनके पास कोई कोस्ट लाइन नहीं है। तो सर कौन कौन से हैं मैं बताता हूं आपको। देखिए मैं बताता हूं आपको, यहां पे हमारे पास पांच स्टेट्स हैं। एक है हरियाणा, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है झारखंड, चौथा है छत्तीसगढ़ और पांचवा है तेलंगाना। तो ये पांच आपने याद रख ली। तो इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकते हो और, और उसके बाद आप नोट मेकिंग खुद करोगे, ठीक है। यूनियन टेरिटरीज, यूनियन टेरिटरीज कौन कौन सी है? चंडीगढ़ और दिल्ली ऐसी यूनियन टेरिटरीज हैं जो किसी भी कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं और ना ही वो किसी कोस्ट लाइन के साथ शेयर करते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है?
नेक्स्ट पॉइंट है Andaman and Nicobar shares border with Thailand and Indonesia. आपसे क्वेश्चन आएगा JKSSB में, which of the following countries shares border line या shares boundary with Andaman and Nicobar. तो आपका आंसर क्या होना चाहिए मेरे दोस्तों? आपका आंसर होना चाहिए, आपका आंसर होना चाहिए थाईलैंड एंड इंडोनेशिया। मैं दिखाऊंगा ये भी मैप पे, ये भी मैं आपको मैप पे दिखाऊंगा। नेक्स्ट, लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप एक यूनियन टेरिटरी है, है ना। लक्षद्वीप, लक्षद्वीप किस साइड पड़ता है हमारे? शाबाश, इंडिया के वेस्टर्न, इंडिया के वेस्टर्न साइड पे लक्षद्वीप का जो आइलैंड्स है वो पड़ते हैं। ये लक्षद्वीप के आइलैंड्स किस में है? ये अराबियन सी में है ना। लक्षद्वीप के आइलैंड्स किस सी में पड़ते हैं? अराबियन सी में पड़ते हैं। और इसी तरीके से जो अंडमान एंड निकोबार के आइलैंड्स हैं ये किस में पड़ते हैं? ये बे ऑफ बंगाल में पड़ते हैं। कहां पे? Bay of Bengal, Bay of Bengal में पड़ते हैं। और ये है on the eastern side of India, ठीक है, on the eastern side of India. तो आपसे पूछा जाता है कि ये बताइए जो ये लक्षद्वीप का, लक्षद्वीप का जो आइलैंड है या लक्षद्वीप की जो यूनियन टेरिटरी है ये किसके साथ बाउंड्री शेयर करती है? ये बाउंड्री शेयर करती है मालदीव्स के साथ और श्रीलंका के साथ। याद रखना, याद रखना, मालदीव्स और श्रीलंका के साथ कौन सी यूनियन टेरिटरी बॉर्डर शेयर करती है? वो है लक्षद्वीप। सर थाईलैंड और इंडोनेशिया के साथ कौन यूनियन टेरिटरी बॉर्डर शेयर करती हैं? वो है अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। थाईलैंड और इंडोनेशिया के साथ अंडमान एंड निकोबार, मालदीव्स और श्रीलंका के साथ कौन करती हैं? लक्षद्वीप। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कभी, ये बताइए एरिया वाइज biggest city कौन है? एरिया वाइज, एरिया वाइज सबसे बड़ी सिटी इंडिया में कौन है? तो आप याद रखोगे वो है मुंबई। कौन है? मुंबई जो है, Mumbai is the biggest city area wise in India, ठीक है। नेक्स्ट आपसे पूछा जाता है एरिया वाइज स्मॉलेस्ट सिटी कौन है? Area wise smallest city of India is, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? बेंगलुरु। कौन? बेंगलुरु। शाबाश, बेंगलुरु क्या है? Bengaluru is area wise smallest city of India, smallest. तो लार्जेस्ट कौन है? बिगेस्ट कौन है? तो बिगेस्ट या लार्जेस्ट कौन है? वो है मुंबई, ठीक है। नेक्स्ट है, ऐसी कौन सी सिटी है जहां पे पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है? पॉपुलेशन डेंसिटी और पॉपुलेशन का मतलब अलग-अलग होता है। पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब है कि क-, ये इस एरिया पे कितने लोग रहते हैं, इस एरिया पे कितने ज्यादा लोग रहते हैं, तो उस चीज को हम बोलते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी। यानी कि कम एरिया पे, जब कम एरिया पे ज्यादा लोग रहते होंगे ना, तो उसको हम बोलते हैं कि यहां की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज्यादा है। जब, जब ज्यादा एरिया पे कम लोग रहते होंगे ना, तो हम बोलते हैं कि यहां की पॉपुलेशन डेंसिटी कम है, ठीक है। मान लीजिए हम यहां पे, अ, एक एग्जांपल देते हैं आपको। मान लीजिए ये एक, ये एक हेक्टेयर का ज-, ये एक हेक्टेयर की लैंड है, एक हेक्टेयर का लैंड है, या एक स्क्वायर किलोमीटर, एक स्क्वायर किलोमीटर की लैंड है। इस पे रहते हैं चार बंदे। कितने रहते हैं? इस पे रहते हैं चार बंदे। और दूसरी तरीके से हमारे पास और एक, अ, स्क्वायर किलोमीटर का लैंड है, यहां पे रहते हैं ओनली टू मेंबर्स, ठीक है, ओनली टू पीपल यहाँ पे, ओनली टू मैन यहाँ रहते हैं, ठीक है। तो हम बताएँगे कि पॉपुलेशन डेंसिटी जो है सबसे ज्यादा वो यहाँ पे है, यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी ज्यादा है, यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी कम है। इसी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये बताइए एरिया सिटी जो है वो कौन सी सिटी है जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी हाईएस्ट है इंडिया में। इंडिया में वो कौन सी सिटी है जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज्यादा है, तो वो है कलकत्ता। मेरे दोस्तों कलकत्ता कहां पे है? वेस्ट बंगाल में, West Bengal. Next opposite question भी पूछा जा सकता है, city with lowest population density. Highest population density हमने देखा कलकत्ता में जो वेस्ट बंगाल में है। City with lowest population density हमने कहां पे देखी? वो है कपूरथला में। कपूरथला कहां पे है मेरे दोस्तों? कपूरथला है इंडिया वाली पंजाब में। कहां पे? पंजाब में, ठीक है। कहां पे है कपूरथला? पंजाब में। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये तो मैंने आपको बोला सिटी का, city with lowest population density और city with highest population density. अब डिस्ट्रिक्ट का भी तो पूछा जा सकता है। District with highest population density कौन है? वो है मेरे दोस्तों नॉर्थ ईस्ट डिस्ट्रिक्ट, जो कहां पे है? जो दिल्ली की यूनियन टेरिटरी में है। District with lowest population density कौन है? तो वो है दिबंग वैली। कौन है? दिबंग वैली, जो कहां पे है? जो अरुणाचल प्रदेश में है। कहां पे है दिबंग वैली? कहां पे है? अरुणाचल प्रदेश में। आप याद रखोगे कि district with lowest population density कहां पे है? वो है अरुणाचल प्रदेश में, और उसका नाम है दिबंग वैली। क्या उसका नाम है? उस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है? Dibang valley. City with lowest population density कौन है? Kapurthala. District with lowest population density कौन है? Dibang valley. City with highest population density कौन है? यहां पे इस टर्म पे फोकस करो। City with highest population density कौन है? Calcutta. District, district with highest population density कौन है? नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, north east. Now eastern most point of India, eastern most point of India कौन है? Eastern most point of India, ये मान लीजिए, ये मान लीजिए इंडिया का मैप है, ठीक है, ये मान लीजिए इंडिया का मैप है, ठीक है, हाँ ये इंडिया का मैप है, मान के चलते हैं, रफ मैप बनाता हूं मैं। तो ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट कौन आएगा यहां पे? ये है ना ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट, ये है वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट, है ना। तो ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट कौन है आपसे पूछा जाएगा, उसका नाम क्या है? ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट है मेरे दोस्तों किबिथु। कौन है? किबिथु। किबिथु कहां पे है? किबिथु है अरुणाचल में। कहां पे है किबिथु? एक प्लेस है जो कहां पे है? अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में क्या है? Kibithu. Kibithu is the eastern most point of India. अब अगर पूछा जाएगा वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट कौन है? वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है मेरे दोस्तों गौहर मोटा। कौन है? गौहर मोटा। गौहर मोटा है गुजरात में। कहां पे? गौहर मोटा जो है, गौहर मोटा पढ़िए, मोटा पढ़िए, एक ही बात है, गौहर मोटा ही याद रखना आप, क्योंकि गौहर मोटा जो है ना एक फनी एक टर्म है, तो इससे आपको शायद याद रह सकता है। गौहर मोटा जो है ये गुजरात में है, ये एक जगह है जो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है किसका? इंडिया का। अगर आपसे पूछा जाता है कभी, अगर गौहर मोटा ऑप्शन में नहीं होगा ना, तो आप देखना वहां पे जरूर होगा कच्छ कच्छ डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे कच्छ डिस्ट्रिक्ट ऑप्शन में होगा, तो आप ये भी कह सकते हो कि कच्छ डिस्ट्रिक्ट जो है it is the eastern most point of India. क्यों? क्योंकि जो गवर मोटा है ना, गवर मोटा जो है ये कच्छ डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता है। लेकिन अगर अब कच्छ भी होगा गवर मोटा भी होगा तो गवर मोटे को आप टिक करना, ठीक है, क्योंकि गवर मोटा जो है ये एग्जैक्ट वो पॉइंट है जो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया का, western most, sorry eastern most नहीं है, वेस्टर्न मोस्ट है गवर मोटा, ईस्टर्न मोस्ट है किबिथू। नेक्स्ट नॉर्दर्न मोस्ट कौन है ये भी तो देखना पड़ेगा, नॉर्दर्न मोस्ट और साउदर्न मोस्ट। नॉर्दर्न मोस्ट जो है मेरे दोस्तों वो है, वो है हमारा इंदिरा काल। कौन है? इंदिरा काल जो है जे एंड के में पड़ता है, ये पीओके वाली साइड पे है, ये कहां पे? ये पीओके वाली साइड में है, ठीक है। आ, अगर हम प्रेजेंटली देखेंगे ना, ये प्रेजेंटली जे एंड के में नहीं आएगा, इसको आप करेक्शन करना। अगर हम प्रेजेंटली के मैप के हिसाब से देखेंगे ना तो ये पीओके में आता है। पीओके जो है वो हिसाबन जो है वो लद्दाख का पार्ट है मैप के हिसाब से, जो इंडिया का पॉलिटिकल मैप है ना उसके हिसाब से जो पीओके है ये कहां पे पड़ता है? ये लद्दाख में पड़ता है, ठीक है। Next southern most point of India, southern most point of India कौन है? वो है इंदिरा पॉइंट। मेरे दोस्तों याद रखना, इंदिरा पॉइंट जो है ना इसको हम बोलते हैं पिगमेलियन पॉइंट भी। क्या बोलते हैं इसको? इसको हम पिगमेलियन पॉइंट भी बोलते हैं, इंदिरा पॉइंट और पिगमेलियन पॉइंट। आप याद रखना ये जो इंदिरा पॉइंट या पिगमेलियन पॉइंट है ना, इसकी अगर हम एग्जैक्ट लोकेशन देखेंगे ना, ये पता है ये कहां पे है? ये है अंडमान एंड निकोबार में। कहां पे है ये? अंडमान एंड निकोबार में एक जगह है, ठीक है, जो हमारे आइलैंड्स हैं, तो वहीं पे ये पिगमेलियन पॉइंट या जिसको हम इंदिरा पॉइंट बोलते हैं ये उधर ही है, ठीक है, इसकी लोकेशन उधर ही है, ठीक है। तो यानी कि हमारा जो साउदर्न मोस्ट पॉइंट है ना इंडिया का, वो पता है वो कहां पे पड़ता है? वो पड़ता है, उसका नाम है पिगमेलियन पॉइंट, उसका नाम है इंदिरा पॉइंट, वो पड़ता है अंडमान एंड निकोबार के यूनियन टेरिटरी में। अब देखिए आपको यहां पे बहुत ही ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन आपको दो प्रकार से पूछे जाते हैं, दो टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। एक पूछा जाता है southern most point of mainland India, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है सीधा southern most point of India. अब अगर यहां पे मेनलैंड होगा या अगर दूसरा क्वेश्चन होगा southern most point of Indian territory, southern most point of Indian territory अगर होगा, एक तो ये क्वेश्चन बनेगा, दूसरा बनेगा southern most point of mainland India, तो दोनों का आंसर जो है ना वो डिफरेंट है। साउदर्न मोस्ट दोनों जगहों पे आप देखोगे, साउदर्न मोस्ट यहां पे भी है, यहां पे भी साउदर्न मोस्ट है, लेकिन आंसर इसका डिफरेंट बनता है। अगर southern most point of India generally पूछा जाएगा, ठीक है, यहां पूछा जाएगा southern most point of Indian territory, तो उसका जवाब उस टाइम पे पता क्या होगा? इंदिरा पॉइंट या जिसको हम पिगमेलियन पॉइंट भी बोलते हैं। अब अगर southern most point of mainland India पूछा गया, मेनलैंड इंडिया, तो उसका जवाब पता क्या होना चाहिए? उसका जवाब होना चाहिए कैप कैमोरिन, जिसको हम जो कहां पे है, जो कन्याकुमारी में है। कैप कैमोरिन जो कन्याकुमारी में है, अगर हम देखेंगे किस स्टेट में है तो तमिलनाडु में है। कहां पे है? तो ये तमिलनाडु में पड़ता है, स्टेट तमिलनाडु है, ठीक है। एग्जैक्ट जो जगह है वो कैप कैमोरिन है। कैप कैमोरिन कहां पे पड़ता है? कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट हो सकता है शायद, यहां सिटी हो सकती है, लेकिन तमिलनाडु जो है ये स्टेट है इसका। मेनलैंड का आंसर क्या होगा? कैप कैमोरिन। इंडियन टेरिटरी का आंसर क्या होगा? इंदिरा कॉल, ठीक है।
District with highest sex ratio in India, वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा है? वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? डिस्ट्रिक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो है माहे डिस्ट्रिक्ट, जो कहाँ पे है? जो पुडुचेरी में है। अच्छा दोस्तों, अपोजिट क्वेश्चन भी तो आएगा, जो मैंने जैसे मैंने ऊपर अभी बोला था eastern most western most, district with least sex ratio, सबसे कम सेक्स रेशियो कहाँ पे है? इसमें आपको पता है सेक्स रेशियो क्या होता है, इसमें हम देखते हैं फीमेल्स की जो पॉपुलेशन है वो कितनी है, है ना। District with least sex ratio in India वो कहाँ पे है? वो है दमन एंड दीव में। कहाँ पे? दमन एंड दीव में। हाईएस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया क्या है? हाईएस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया है के टू, जिसको हम बोलते हैं गॉडविन ऑस्टिन भी। Godwin Austen is the highest point of India, या जिसको हम बोलते हैं हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया भी इसको हम बोलते हैं। हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया बोलो या हाईएस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया बोलो, वो कौन है? वो है के टू, जिसको हम बोलते हैं गॉडविन ऑस्टिन भी। अब अगर के टू ऑप्शन में नहीं होगा सर, अब अगर के टू ऑप्शन में नहीं होगा तो हम वहाँ पे क्या जवाब लिखेंगे? कंचनजंगा, बिल्कुल बिल्कुल कंचनजंगा, कंचनजंगा, ठीक है, कंचनजंगा आप याद रखोगे। ये जो के टू वाला पीक है ना, ये पता कहाँ पे है? ये पड़ता है काराकोरम माउंटेन्स में। कहाँ पे? काराकोरम रेंज जो है ना, काराकोरम रेंज जो है ये वहाँ पे पड़ता है। जो ये है ना कंचनजंगा, ये पड़ता है हमारे सिक्किम में, सिक्किम में, ठीक है, ठीक है। यहाँ तो कोई कंफ्यूजन होगा तो बता देना, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है लोवेस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया कौन है? एक होता है हाईएस्ट पॉइंट, दूसरा है lowest point. Lowest point India का कौन है? वो है कुटानाड। क्या उसका बोलते हैं हम? कुत्तानाड पढ़िए, कुट्टानाड पढ़िए, कुट्टानैड पढ़िए, कुट्टानैद पढ़िए, कुछ भी पढ़िए, लेकिन याद रखना यार K U T T A N A D Kuttanad जो है ये माइनस टू पॉइंट टू मीटर, ये माइनस टू पॉइंट टू मीटर इसका क्या है, शाबाश, माइनस टू पॉइंट टू मीटर जो है ये सी लेवल से नीचे है, ठीक है। यह हम बोलेंगे माइनस सेवन पॉइंट टू फीट, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा लोवेस्ट पॉइंट इंडिया का कहां पे है, वो है alpuzzha डिस्ट्रिक्ट में। alpuzzha डिस्ट्रिक्ट कहां पे है? वो है केरला में, ठीक है। तो लोवेस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया कहां पे है? केरला में। कहां पे है? alpuzzha में। उस लोवेस्ट पॉइंट का नाम क्या है? कुटानाड। हाईएस्ट पॉइंट का नाम क्या है? के टू, गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। अब मैं पहले आपको मैप दिखाऊंगा, जो भी इसमें हमने देखा ना मैप बेस्ड, वो मैं आपको पहले दिखाऊंगा। एक सेकंड। अब मैं पहले आपको वही पाँच स्टेट्स दिखाऊंगा जो किसी भी कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं और जो ना ही कोस्ट लाइन पे है, ठीक है। तो पहला मैंने आपको कौन सा बोला था, मैंने आपको बोला है ना पाँच स्टेट्स और दो यूनियन टेरिटरीज है। पहले चलो हम पहले हम दो यूनियन टेरिटरीज का ही जो है देख लेते हैं। एक है न्यू दिल्ली, ये आप देख सकते हो। न्यू दिल्ली कहां पे, ये तो बीच में है, ठीक है। है कोई इसको कंट्री साइड से? हाँ है, स्टेट्स हैं, हरियाणा है, उत्तराखंड है, यहां से क्या इसको बोलते हैं उत्तर प्रदेश है। लेकिन दिल्ली जो है ना, दिल्ली किसी भी कंट्री के साथ, किसी भी फॉरेन कंट्री के साथ ये बाउंड्री शेयर नहीं करती है, ना ही ये किसी वाटर बॉडी के साथ जो है बाउंड्री शेयर करती है, ना ही ये बे ऑफ बंगाल के साथ बॉर्डर शेयर करती है, ना ही ये अरबियन सी के साथ बॉर्डर शेयर करती है। तो आपका पहला जो है ये यहाँ पे आप देख सकते हो ये दिल्ली है, ठीक है। तो दिल्ली का आपको क्लियर हो गया। अब चंडीगढ़ की अगर हम बात करेंगे, चंडीगढ़ पता कहाँ पे है? यहाँ पे पंजाब में चंडीगढ़ है, ये वाला जो पोर्शन है ये चंडीगढ़ का है, ठीक है, पंजाब में पड़ता है, ठीक है, पंजाब के साथ ही पड़ता है, पंजाब के अलग है लेकिन पंजाब के साथ में ही पड़ता है। तो आप देख सकते हो किसी भी कंट्री के साथ ये बॉर्डर शेयर नहीं करता है। अब और पाँच स्टेट्स जो है, ये तो दो यूनियन टेरिटरीज थी, अब पाँच स्टेट्स का वो पाँच स्टेट्स जो किसी भी कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती है। पहला मैंने आपको बोला था छत्तीसगढ़, ये आप देख सकते हो, ये छत्तीसगढ़ है। बताओ करता है किसी के साथ बॉर्डर शेयर? मत करता है, नहीं करता है, ना ही ये कोस्ट लाइन के साथ बॉर्डर शेयर करता है। दूसरा है तेलंगाना, आप देख सकते हो तेलंगाना बिल्कुल सेपरेट है। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश यहाँ पे आप देख सकते हो, आंध्र प्रदेश करता है बॉर्डर शेयर कोस्ट लाइन के साथ, लेकिन तेलंगाना शेयर नहीं करता है, ठीक है। नेक्स्ट हरियाणा, यहाँ पे आप देख सकते हो हरियाणा बिल्कुल बहुत दूर है ये पाकिस्तान से, है ना, तो हरियाणा भी बिल्कुल बाउंड्री शेयर नहीं करता है। उसके बाद मैंने आपको बोला था मध्य प्रदेश, ये तो सेंटर में पड़ता है, भारत के सेंटर में पड़ता है, है ना, तो ये भी शेयर नहीं करता है। और मैंने आपको बोला था झारखंड का, झारखंड आप यहाँ पे देख सकते हो, झारखंड भी बॉर्डर शेयर नहीं करता है। फिर भी आप अब देख लीजिए यूपी का उठा के देख लीजिए, यूपी करता है क्या? हाँ करता है, ये है ना यहाँ पे नेपाल, नेपाल के साथ करता है, बिहार भी नेपाल के साथ करता है, सिक्किम भी नेपाल के साथ करता है, उत्तराखंड भी नेपाल के साथ करता है, है ना, राजस्थान पाकिस्तान के साथ करता है, गुजरात भी पाकिस्तान के साथ करता है, हिमाचल प्रदेश जो है चाइना के साथ करता है, उत्तराखंड भी चाइना के साथ करते हैं, बाकी सारे करते हैं, लेकिन यही वाले जो पाँच हैं, तेलंगाना, हरियाणा, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, दिल्ली, चंडीगढ़, ये ऐसी यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स हैं जो कहीं पे भी कोस्ट के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं, ना ही ये फॉरेन कंट्री के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पे एक दो चीजें मैं आपको पहले और समझा दूँगा, एक सेकंड। मैंने आपको अभी क्या बोला था, अभी मैंने आपको क्या बोला था कि लक्षद्वीप जो है, हाँ लक्षद्वीप के बारे में बोला था ना मैंने आपको, लक्षद्वीप, हाँ ये रहा लक्षद्वीप, ये रहा हमारा अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। लक्षद्वीप मैंने आपको बोला था ये वेस्टर्न साइड पे पड़ता है ना, एग्जैक्टली वेस्टर्न पे नहीं, हम इसको बोलेंगे साउथ वेस्ट पे पड़ता है, ठीक है, ये हमारे साउथ वेस्ट पे पड़ता है, ये हमारे पड़ता है साउथ ईस्ट पे, है ना, अंडमान एंड निकोबार, हाँ ईस्ट भी बोल सकते हो वेस्ट भी बोल सकते हो, चलेगा, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि अंडमान एंड निकोबार जो है ना, अंडमान एंड निकोबार किस किस के साथ बाउंड्री शेयर करता है। मैंने आपको बोला था ना इंटरनेशनल इंटरनेशनल जो है, सॉरी जो फॉरेन कंट्रीज हैं उनका नाम मैंने आपको बोला था। एक मैंने बोला था आपको थाईलैंड, है ना, दूसरा मैंने आपको बोला था इंडोनेशिया, ठीक है, थाईलैंड और इंडोनेशिया। अब देखिए यहाँ पे तो इस मैप में दिखता नहीं है, लेकिन इंडोनेशिया जो है ना वो इस साइड से पड़ता है हमारे, ठीक है, अंडमान निकोबार के नीचे पड़ता है यहाँ पे, ठीक है, और बहुत दूर है यहाँ पे, बिल्कुल करीब में भी नहीं है, लेकिन थोड़ा नीचे है, ठीक है, थोड़ा सा नीचे है। और यहाँ पे इस साइड पड़ता है हमारे कौन, थाईलैंड हमारे इस साइड पड़ता है, ठीक है। तो याद रखने की जरूरत भी वैसे उतने ज्यादा नहीं है, लेकिन इतना आपको आइडिया होना चाहिए कि कहाँ पे है बस। अब आप बताओगे कि सर लक्षद्वीप किस किस के साथ शेयर करता है। लक्षद्वीप का मैंने आपको बोला था, एक तो मालदीव के साथ करता है, है ना, और श्रीलंका, यहाँ पे श्रीलंका है ना, ये श्रीलंका के कुछ आइलैंड्स यहाँ पे भी इसमें भी हैं, और लक्षद्वीप जो है ना यहाँ पे इसका पड़ता है वो थाईलैंड, ठीक है, ठीक है ना। चलिए अच्छा अब और एक मैप देख लीजिए, इसमें आप देखिए कि इंडिया जो है वो किस किस के साथ बाउंड्री शेयर करता है। एक है पाकिस्तान के साथ यहाँ पे, ठीक है? आप देख सकते हो राजस्थान जो है पाकिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर करता है, पंजाब करता है, गुजरात करता है जम्मू एंड कश्मीर भी इसके साथ बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है? और अगर देखा जाए तो लद्दाख भी इसके साथ पीओके वाली साइड में पाकिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर करता है। दूसरा है चाइना चाइना के साथ शेयर करता है, नेपाल सॉरी उत्तराखंड इसके साथ शेयर करता है, यूपी इसके साथ शेयर करता है, और हमारे यहाँ पे लद्दाख जो है, लद्दाख इसके साथ बाउंड्री शेयर करता है सिक्किम शेयर करता है आंध्र प्रदेश भी इसके साथ बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है? तो ये हो गया चाइना के साथ। और यहाँ पे म्यांमार के साथ भी हम बाउंड्री शेयर करते हैं, नागालैंड करता है, मणिपुर करता है, मिजोरम करता है है ना? ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के साथ बाउंड्री शेयर करता है, तो ये आप देख सकते हो, ठीक है? अच्छा अब देख लीजिए बांग्लादेश के साथ भी हम जो है बाउंड्री शेयर करते हैं मेघालय करता है, त्रिपुरा करता है इसके साथ बाउंड्री शेयर, आसाम करता है है ना? तो वेस्ट बंगाल इसके साथ बाउंड्री शेयर करता है, ये आप देख सकते हो, यानी कि पाकिस्तान, चाइना, और यहाँ पे हम अफ़गानिस्तान के साथ भी बाउंड्री शेयर करते हैं अगर हम देखेंगे, लेकिन कहां से? पीओके वाली साइड से, ठीक है? तो अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना, म्यांमार, बांग्लादेश और किसके साथ हम बाउंड्री शेयर करते हैं? शाबाश। और हम करते हैं यहाँ पे हमने देखा श्रीलंका के साथ, है ना? यहाँ पे हमने देखा इंडोनेशिया के साथ और थाईलैंड के साथ और यहाँ पे मालदीव्स के साथ, है ना? तो ये कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जिसके साथ हम बाउंड्रीज शेयर करते हैं। अब यही पॉइंट इसमें लिखा हुआ है, India share land border. India किसके साथ लैंड बॉर्डर शेयर करता है? शाबाश। इंडिया आप देख सकते हो इंडिया बॉर्डर शेयर करता है पाकिस्तान के साथ, अफगानिस्तान के साथ, चाइना के साथ, नेपाल के साथ, भूटान के साथ, म्यांमार के साथ और बांग्लादेश के साथ, ठीक है। और India southern neighbours across sea consist of Sri Lanka और मालदीव हमारे साउदर्न साइड से पड़ते हैं, ये तो मैंने आपको पहले ही बोला, ठीक है। नेक्स्ट है श्रीलंका जो है, हाँ आपसे पूछा जाता है कि श्रीलंका जो है, Sri Lanka is separated from India by a narrow channel of sea, ठीक है। एक बहुत ही नैरो चैनल है समंदर की, और जिससे इंडिया और श्रीलंका जो है, जिससे इंडिया और श्रीलंका जो है ये आपस में क्या होते हैं, सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है। तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है पाक स्ट्रेट। पालक पड़ी या पाक पड़ी एक ही बात है, पाक स्ट्रेट और गल्फ ऑफ मन्नार, ये दो ऐसी चीजें हैं जिससे क्या होता है, दो ऐसी जगह हैं जहां से क्या होता है, जहां से इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो है ना सेपरेशन होता है, ठीक है। पालक स्ट्रेट और gulf of Mannar. Maldives islands are situated to the south of Lakshadweep, ये तो मैंने आपको देखा है ना मैप पे, है ना। मालदीव जो है they are situated on south side of Lakshadweep islands. Now important point है, एक एनसीईआरटी का पॉइंट है दैट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो कितने स्टेट से पास होता है और किस किस स्टेट से पास होता है, ये भी आपसे पूछा जाता है, है ना, ये भी आपसे पूछा जाता है। पाक स्ट्रेट जो है, सॉरी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो कितने स्टेट से पास होता है, वो एट स्टेट से पास होता है। वो किस किस स्टेट से पास होता है, उसके लिए एक ट्रिक है, ट्रिक है मेरे दोस्तों, Miraj, Miraj J C B at G M T, ये ट्रिक है, ठीक है, ये एक ट्रिक है, खतरनाक ट्रिक है ये, अगर आपको याद रहेगा तो ठीक है, अगर नहीं तो आप वैसे भी याद कर सकते हो, ठीक है, मैनुअली।
एम आई का मतलब है मिजोरम। चलो काटते हैं पहले मिजोरम को, ठीक है, हो गया मिजोरम। आर ए का मतलब है राजस्थान, हो गया राजस्थान भी। जे का मतलब है झारखंड, हो गया झारखंड। सी का मतलब है छत्तीसगढ़, बी का मतलब है बंगाल, वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है, बंगाल। जी का मतलब है गुजरात, हो गया ये भी, ठीक है। एम का मतलब है मध्य प्रदेश और टी का मतलब है Tripura. M I means Mizoram, R A means Rajasthan, J means Jharkhand, C means Chhattisgarh, B means Bengal, G means Gujarat, M means Madhya Pradesh, T means Tripura, ठीक है। अब आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाता है, मैंने देखा है, खुद मैंने देखा है, एसएसबी वालों ने दो बार क्वेश्चन पूछे थे कि ऐसे कौन सी सिटीज हैं, यहाँ पे तो इस पीडीएफ में नहीं लिखा हुआ है ना, इसमें नहीं लिखा हुआ है तो आप ये नोट करोगे, ऐसी कौन सी सिटीज हैं जो, ऐसी कौन सी सिटीज हैं, ये तो मैंने आपको स्टेट्स का नाम बोला, कौन कौन सा स्टेट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे है, लेकिन कभी पूछा जाता है ऐसी कौन सी सिटीज हैं, ऐसे कौन से डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पड़ते हैं, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की लाइन पे शाबाश एग्जिस्ट हो करते हैं, ठीक है, जो that are located on the line of Tropic of Cancer that passes through India, ठीक है। अब देखिए वो कौन कौन सी सिटी है, याद रख, याद रखिएगा आप। मिजोरम की अगर हम बात करेंगे ना, मिजोरम की एक सिटी है जिसका नाम है चंपाई, चंपाई, चंपाई सिटी ऑफ मिजोरम जो है that is situated on Tropic of Cancer, that lies on Tropic of Cancer. अब अगर हम बात करेंगे ना गुजरात की, गुजरात का एक, गुजरात की एक जगह है, उसका नाम है, उस सिटी का नाम है जसडन। क्या उसका नाम है? गुजरात का आप याद रखोगे जसडन, ठीक है। तो ये एक ऐसी सिटी है या एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो कहां पे पड़ता है, जो शाबाश जो पड़ता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। राजस्थान की अगर हम बात करेंगे ना तो राजस्थान का एक है that is Kalinjar, Kalinjar, ठीक है। कलिंजार जो है it's also, it also lies on Tropic of Cancer. अब अगर हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की, मध्य प्रदेश का कौन सा है शाबाश, शाजापुर, शाजापुर, ठीक है, शाजापुर आप याद रखोगे, ठीक है। मध्य प्रदेश का शाजापुर भी कहां पे है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे है। अगर हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ की, छत्तीसगढ़ का सोनहट, ठीक है, सोनहट। अगर हम बात करेंगे झारखंड की, झारखंड का कौन है, झारखंड का आप याद रखोगे लोहारदगा, लोहार, ठीक है, लोहारदगा, ये भी कहां पे है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे है। अब कौन बचता है, वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल का आप याद रखोगे कृष्णानगर, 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 ठीक है। तो ये ऐसी सिटीज या डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कहां पे हैं, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे सिचुएटेड है। देखिए as we know mainland of India extends from Kashmir to Kanyakumari. Mainland मैंने पहले ही बोला ना, मेनलैंड, मेनलैंड होता है, देखिए ये हमारा भारत का मैप है, मान लीजिए रफ मैप में बनाता हूं, ठीक है, ये भारत का मैप है, ठीक है, ये भारत इंडिया का मैप है मान लीजिए, ठीक है। ये जो है ना, ये वाली जो लैंड है, ये जो आप देख रहे हो, ये वाली जो लैंड है, ठीक है, ये जो लैंड है, इसको हम बोलते हैं मेनलैंड। ये जो आपको लैंड दिख रही है ना, सच में जो आपको ये जमीन दिख रही है, लैंड पोर्शन जो आपको दिख रहा है, तो ये क्या है, ये इसको हम बोलते हैं मेनलैंड। बाकी बाकी जो है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो, इतना ही हमारे कब्जे में नहीं है, हमारे कब्जे में तो ये आइलैंड्स भी है ना। आइलैंड्स को छोड़ के, ठीक है, आइलैंड्स को छोड़ के बाकी जो ये हमारे पास लैंड बचता है ना, ये वाला जो पोर्शन बचता है, इसको हम बोलते हैं मेन लैंड। वरना हमारे यहाँ पे लक्षद्वीप आइलैंड्स भी है, है ना। यहाँ पे हमारे कौन से दमन एंड दीव, दादरा नगर हवेली भी है। यहाँ पे हमारा कौन सा है, माहे है, पौंडीचेरी है, ठीक है। लेकिन मेन लैंड हम इस वाले पोर्शन को बोलते हैं, ये वाला जो मेन जो पोर्शन आपको दिख रहा है ना, इसको हम बोलते हैं मेन लैंड ऑफ इंडिया। बाकी ये जो है ना, इनको हम बोलते हैं आइलैंड्स, है ना, ये तो आपको पता होगा। ये बोलता है कि हमारा, हमारी जो टेरिटरी है ना, हमारी भारत की जो टेरिटरी है, हमारे भारत का जो कब्जा है, वो सिर्फ मेन लैंड पे ही नहीं है, वो सिर्फ मेन लैंड पे ही नहीं है, वो इस मेन लैंड से आगे भी है। इसलिए तो मैंने आपको बोला था अंडमान एंड निकोबार जो है, अंडमान एंड निकोबार में पड़ता है पिगमेलियन पॉइंट। वो पिगमेलियन पॉइंट कहां पे है, वो है southern most point of Indian territory. उसका नाम क्या है, पिगमेलियन पॉइंट। वो पिगमेलियन पॉइंट यहां पे है, कहां पे, अंडमान एंड निकोबार में। तो यहां पे अगर हम देखेंगे ना साउदर्न मोस्ट पॉइंट, तो मैंने आपको बोला था मेन लैंड का कौन है, वो है कन्याकुमारी, केप कोमोरिन जो कन्याकुमारी में है। लेकिन इससे आगे भी अगर अगर हम देखेंगे ना, हमारे समंदर में कब्जा है कहां तक, यहां तक। ये वाला जो एक्स्ट्रा पोर्शन बचता है ना, यहां से लेकर यहां तक, ठीक है। तो ये इस मेन लैंड से लेकर इस वहां तक जहां तक हमारा कब्जा है समंदर में, तो इस मेन लैंड से लेकर आगे 21.9 किलोमीटर तक हमारा कब्जा है। मेन लैंड से लेकर आगे 21.9 किलोमीटर तक हमारा कब्जा समंदर में भी है, ठीक है। तो याद रखोगे हमारा कब्जा जो है ना मेन लैंड से आगे 12 नॉटिकल माइल्स है। कितना, 12 नॉटिकल माइल्स। मेन लैंड से आगे 12 नॉटिकल माइल्स हमारा कब्जा है, किसमें, समंदर में भी, इंडियन ओशन में, ठीक है। अगर हम किलोमीटर में देखेंगे ना तो वो आता है 21.9, आप याद रख सकते हो 22 किलोमीटर भी, ठीक है, ठीक है ना यहां तक। तो लास्ट पॉइंट में आपको यहां पे इस आज के लेक्चर का बताने जा रहा हूं, that is India southern boundary extend six degree four minute north in Bay of Bengal, ठीक है। तो हमारी जो असल में जो हमारा जो मैंने आपको बोला था इंडिया का जो लैटिट्यूड है वो मैंने आपको बोला था eight degree four minute north से स्टार्ट होता है, बोला था कि नहीं, है ना, eight degree four minute north to thirty seven degree six minute north, यही बोला था ना। लेकिन अगर हम मिलाएंगे ना हमारा वो कब्जा, हमारा वो एरिया जो जिसपे हमारा कंट्रोल है ओशन में भी, तो वो फिर हमारा जो लैटिट्यूड है ना वो स्टार्ट होता है फिर six degree forty five minute north से, ठीक है। इंडियन टेरिटरी हम ये कह सकते हैं, Indian territory, territory, Indian territory का जो ये है ना लैटिट्यूड वो स्टार्ट होता है six degree forty five minute north से। अगर हम बात करेंगे इंडिया के मेन लैंड की जो टेरिटरी है उसका जो लैटिट्यूड है वो स्टार्ट होता है कहां से, eight degree four minute north से। मैं दिखाऊंगा अभी आपको मैप पे, ठीक है। तो latitudinal and longitudinal extent of India जो है दैट इज रफली थर्टी डिग्री। आप देख सकते हो एट डिग्री से लेकर eight degree four minute north से लेकर thirty seven degree six minute north तक कितने लैटिट्यूड्स आते हैं, ये आते हैं eight degree nine ten eleven twelve thirteen fourteen. अगर आप गिन लोगे ना ये टोटल में आएंगे थर्टी, थर्टी लैटिट्यूड्स, यानी कि थर्टी लैटिट्यूड्स जो है, थर्टी लैटिट्यूड्स और थर्टी लॉन्गिट्यूड्स आप याद रखोगे, thirty latitudes near about thirty latitudes और थर्टी लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है।
थर्टी लॉन्गिट्यूड्स और थर्टी लैटिट्यूड्स ऐसे हैं जो इंडिया के मेनलैंड से पास होती है, ठीक है, इंडिया के मेनलैंड से पास होती है, ये ये बात आप याद रखोगे। अब मैं थोड़ा सा आपको मैप दिखाऊँगा, एक सेकेंड। देखिए सबसे पहली बात हम देखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, एक सेकेंड, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इसमें है कि नहीं, गुजरात, मध्य प्रदेश, एक सेकेंड। असल में आपको मुझे दिखाना है पहले पाक स्ट्रेट, ठीक है, ये देख लीजिए आप, ये पाक स्ट्रेट है जो इंडिया, ये इंडिया का पोर्शन है ना यहाँ तक, ये श्रीलंका का यहाँ से स्टार्ट होता है, बीच में पाक स्ट्रेट है जो इसको सेपरेट करता है। इधर ही बिल्कुल इसके बिल्कुल करीब ही यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार है, ठीक है, गल्फ ऑफ मन्नार इधर ही है, वो भी किसको सेपरेट करता है, इंडिया और श्रीलंका की टेरिटरी को, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या था हमारा, शाबाश, हाँ, ये किस किस से पास होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है ना वो गुजरात से पास होता है, मध्य प्रदेश से पास होता है, छत्तीसगढ़ से पास होता है, झारखंड से पास होता है, वेस्ट बंगाल से पास होता है, और कहां से पास होता है शाबाश, हाँ, मिजोरम से पास होता है और त्रिपुरा से पास होता है, ठीक है, ठीक है ना यहां तक। और क्या था मैप बेस्ड, हाँ वेस्ट बंगाल से भी पास होता है, ठीक है, किसी ने मुझे यहां से याद दिलाया ऑनलाइन, ठीक है, वेस्ट बंगाल से भी पास होता है। हाँ यहाँ पे आइए आप, एक सेकंड, मुझे आपको कुछ दिखाना था, मैं भूल गया। हाँ देखिए ये हमारा मेन लैंड है ना, ये जो ये जो आप ये वाला जो पोर्शन देख रहे हो ना, एक सेकेंड एक सेकेंड, सॉरी सॉरी, ये वाला जो आप पोर्शन देख रहे हो ना, ये वाला जो आप पोर्शन देख रहे हो, ये ऊपर जे एंड के तक, ठीक है, ये जो इसको हम बोलते हैं मेन लैंड, ये हमारा मेन लैंड है, ठीक है। बाकी हमारा कंट्रोल यहाँ पे भी है ना, यहाँ पे भी हमारा कंट्रोल है और यहाँ पे भी हमारा कंट्रोल है, आप देख सकते हो लक्षद्वीप के आइलैंड्स हैं, ठीक है, और थोड़ा सा यहाँ पे भी हमारा कंट्रोल है यहाँ तक, है ना, तो यहाँ पे भी है मेनलैंड। तो मैंने आपको दिखाया। अब मेरे कहने का मतलब ये है कि हमारी जो टेरिटरी है ना वो six degree forty five minute से, मैंने आपको बोला six degree forty five minute north से स्टार्ट होती है। मेनलैंड की तो यहां से होती है, ये ये क्या, ये कौन सा है, ये है एट डिग्री, है ना, ये यहाँ पे एट डिग्री से स्टार्ट होता है मेनलैंड। लेकिन अगर हम देखेंगे ना, अगर आप यहाँ पे देखो ना, हमारे यहाँ पे आइलैंड्स कहाँ तक है, यहाँ पे आप देख सकते हो जो ये है ना अंडमान एंड निकोबार के आइलैंड्स, वो तो यहाँ है ना, यहाँ से स्टार्ट होते हैं। तो अगर आप देखोगे, देखो यहां से लेकर यहां तक है ना, कितना डिस्टेंस है, 21.9 किलोमीटर जो मैंने बोला था। इसलिए हमारा जो इंडियन टेरिटरी का लैटिट्यूड है ना वो यहां से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये स्टार्ट होता है six degree forty five minute north से इंडिया की टेरिटरी। अगर हम इंडिया की मेनलैंड की ये देखेंगे ना लैटिट्यूड्स, तो वो होता है एट डिग्री, एट डिग्री से स्टार्ट है ना, eight degree four minute north से। चलिए उम्मीद रहेगी कि आप बाकी दोस्तों तक ये लेक्चर पहुंचाएंगे और कमेंट में बताना आज का लेक्चर आपको कैसा लगा। ये ज्यादा फैक्चुअल है, मैंने आपको पहले ही बोला। तो चलिए आज के इस लेक्चर में इतना ही। Bye bye, take care, thank you, thank you very much.